हेलो दोस्तों, welcome our Shiva family blog. So हम आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि आगे चलने से पहले आप जो है हमारे ब्लॉग को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। चलिए अब आगे चलते हैं। तो आज हम फैमिली वालों ने मिलकर प्लान बनाया है मथुरा गोवर्धन जाने के लिए। तो हम निकले हैं नोएडा आगरा एक्सप्रेसवे से और बहुत ही हमको फॉग मिली है और अच्छी खासी फॉग मिल रही थी। और ये हमारे रास्ते में आई एक गाड़ी बहुत ही फास्ट स्पीड में थी, लेकिन टकराते टकराते बच गई और क्योंकि फॉग की वजह से था तो सेफ्टी फर्स्ट है। सो हम बहुत ही नॉर्मल स्पीड में जा रहे हैं और हम vrindavan होते हुए निकलेंगे। सो ये vrindavan पे हम आए हैं। यहाँ पे हमने देखा यमुना वाला जो पुल है काफ़ी फॉग पड़ा हुआ है और सामने से लाइट आती हुई भी ऐसा लग रहा है कि पूरे रोड को ही घेरते हुए आ रहे हैं। बट ऑफ कोर्स बहुत ही सेफ ड्राइव करना था यहाँ पे। तो फिर हमने vrindavan अंदर सिटी में एंट्री की और फिर लेफ़्ट साइड में जो वे निकलता है इधर अंदर प्रेम मंदिर की तरफ से होता हुआ वहाँ से हम निकले। तो यहाँ पे आके हमको थोड़ा सा सुकून मिला और बहुत अच्छा लगा, सराउंडिंग लाइट्स वगैरह और बहुत अच्छे से। तो अभी रात का ही समय चल रहा है, नियर अबाउट हमको यहाँ पे अभी दिख रहा है साढ़े दस के अराउंड हो गए हैं, लेकिन चहल पहल बहुत अच्छी है और अच्छा लग रहा है। यहाँ पे क्लीनेस्ट हमको दिख रहा है। सो इवनिंग के अंदर यहाँ पे हमको ड्राइव करने में कोई भी इशू नहीं हो रहा। लेकिन हाँ, पीछे जो हमको फॉग मिला था वो बहुत ही ज़्यादा डिस्टर्ब करने वाला था क्योंकि ड्राइव ही नहीं कर पा रहे थे। देन अब हम यहाँ पर आ गए गोवर्धन रोड पे, vrindavan क्रॉस करने के बाद। यहाँ पे हमको बहुत ज़्यादा टफ था ड्राइव कर पाना क्योंकि यहाँ पे गाड़ी ही नहीं चल रही थी। हम बहुत ही ज़्यादा कोशिश कर रहे थे लेकिन पाँच पाँच की स्पीड भी शायद हमारे हिसाब से बहुत ही ज़्यादा है। तो हम बहुत स्लोली स्लोली यहाँ पे आगे अपना निकल रहे हैं और क्योंकि आजू बाजू भी कुछ नहीं दिख रहा, जैसी हम पाँच दस फीट पे आ जा रहे हैं तब जाके हमको कुछ दिख पा रहा है। तो इसके चलते भी हमको काफ़ी परेशानी हुई है क्योंकि ऑफकोर्स इस समय अब सीज़न ही ऐसा चल रहा है। जो हम सोच रहे थे कि सर्दी चली जाएगी लेकिन सर्दियाँ वापस आ गई इस समय। और यहाँ पे अचानक से एकदम गुप की तरह फॉग आ गया, चलते चलते बीच में थोड़ा क्लियर भी हुआ लेकिन अब समझ में ही नहीं आ रहा। अब यह सामने से भी आ रहा है तो ऐसे फॉग में जनरली फॉग लाइट भी बहुत ही कम वर्क कर पा रही थी, लेकिन हमारे जो साइड के जो इंडिकेटर थे उससे थोड़ा सा बेटर विजिबल भी हो पा रहा था। साइड साइड से हम कुछ कुछ देख भी पा रहे थे जो है, नहीं तो बड़ी मुश्किल हो गई थी हमको। देन फाइनली हम होटल पहुँचे रात में बारह बजे के अराउंड और फिर अभी सुबह चार बजे हम निकल रहे हैं टेंपल के लिए, तो गिरिराज टेंपल के लिए, क्योंकि वहाँ पे हम सोच रहे हैं कि हमको मंगला आरती करनी है, देन उसके बाद हम निकल जाएंगे। तो अब सुबह चार बजे के आसपास हमने प्लान किया है निकलने का। तो सब हम रेडी हो गए हैं और अच्छे से जैकेट वगैरह पहन के सब तैयार हैं, मैं, शिवा और उसकी मदर।
तो जय गिरिराज जी की अब आगे चलते हैं। तो जैसे ही अब हम होटल के बाहर निकले तो यहाँ तो सन्नाटा छा गया एकदम से कि क्या दिक्कत आ रही है। तो कुछ भी नहीं दिख रहा है हमको, अपनी ही पाँच दस फीट पे कुछ नहीं दिख पा रहा था जो है। टू मच फॉग हो रखा था, अच्छी खासी धुंध है। इवन यहाँ पे आसपास में दुकानें भी खुली हुई हैं जो ढाबा टाइप होता है। हमने जो स्टे किया था वो विंगस्टन होटल होटल में किया है और यहाँ पे दुकानें भी खुल रही लेकिन पता नहीं चल रहा। तो बट धीरे धीरे आगे बढ़ते हैं। ऐसे लग रहा है जैसे मुंह पे कुछ नहीं होता, बौछार सी हो रही है, कॉन्टीन्यूली पानी पड़ रहा हो। तो हम बिल्कुल कवर्ड होके चल रहे हैं। टेम्परेचर भी बहुत नीचे है और ठंड तो अच्छी खासी हो रही है। सो हम धीरे धीरे आगे बढ़ रहे। देखो यहाँ पे ये सब लाइटें खुल रही हैं, दुकान खुल रही है, लेकिन समझ नहीं आ रहा कोई बैठा है नहीं बैठ रहा है। इतनी स्ट्रॉन्ग फॉग बनी हुई है और दूर दूर तक एकदम सन्नाटा पसरा हुआ है। बड़ी दूर जब आ गए हम थोड़ा सा आगे निकल के बैरिकेड से, तब हमको थोड़ी थोड़ी लाइटें चकमगाती तो हुई मिल रही हैं, लेकिन पर्सन कोई भी नहीं दिखाई दे रहा। माने कि अभी का जो समय बन रहा है, आज का समय, इतना ह्यूज फॉग है, कुछ समझ में नहीं आ रहा है कि अंधेरे में हम चल रहे हैं या उजाला है, कुछ समझ नहीं आ रहा है। दुकानें सब खुली हुई हैं, लोग वर्क कर रहे हैं, लेकिन ये कि बहुत ही कम क्राउड है यहाँ पे। तो हम भी धीरे धीरे अपना आगे बढ़ते रहे और ऑफ कोर्स बढ़ ही रहे हैं धीरे धीरे लाइटों को देखकर जो है कि कोई आ ना जाए, क्योंकि हमको थोड़ा सा बीच रोड में चलना पड़ रहा है, क्योंकि साइड में कुछ समझ दिख ही नहीं रहा है हमको जो है। तो एटलीस्ट हम जो बीच वाली जो पटरी है उसमें ही लाइट के भरोसे धीरे धीरे आगे बढ़ रहे हैं ताकि टेम्पल पहुंच जाए, क्योंकि टेम्पल वाला रोड यही है दान घाटी का, और जस्ट यहाँ से आधा किलोमीटर वॉक इन पे ही है। तो पहुँच ही जाएंगे हम धीरे धीरे पैदल पैदल जो है। नो डाउट <clears throat> सर्दी में जैसे हम ड्राइव करके यहाँ पर आए हैं तो बड़ा ही जो कह सकते हैं कि हाँ चैलेंजिंग ड्राइव रहा है गाज़ियाबाद से और मथुरा तक आने में। I think मैंने इतना जो है ड्राइव कभी हिल स्टेशन पे नहीं किया होगा जितना यहाँ पे टफ हो गया से ड्राइविंग करने में ही। और ये सामने से देखो लोग बाग जो चल रहे हैं, बिल्कुल हम अपने अंदाजे से सही चल रहे हैं कि लोग बाग जो है बीच की पटरी ही फॉलो कर रहे हैं, बिल्कुल साइड में नहीं चल रहे हैं। तो फाइनली हम जो है गिरिराज जी मंदिर पहुंच गए, दान घाटी। अंदर यहाँ पे ज़ीरो फॉग है, बिल्कुल भी फॉग नहीं, बहुत अच्छा लग रहा है यहाँ पे आके और अल्टीमेट एक्सपीरियंस, बहुत आनंद आया है यहाँ पे आके। Then पाँच बजे के अराउंड यहाँ पर मंगला आरती शुरू हुई और हम सबने बहुत अच्छे से दर्शन किए, बहुत अच्छे से पूजा अर्चना की। सो आप सबके ऊपर भी ब्लेसिंग बनी रहे प्रभु जी की। जय गिरिराज जी महाराज की।